हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं न्यूरोबियन फोर्ट टैबलेट के बारे में कि Neurobion forte tablet का यूज कहाँ कहाँ पर किया जाता है और vitamin b complex की कमी होने पर क्या क्या बीमारी हो सकती है, इन्हीं के बारे में डिटेल से डिस्कस करने वाले हैं। तो देखिए, सबसे पहले जो विटामिन होते हैं वो vitamin vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D और विटामिन ई होती हैं। इसमें जो विटामिन बी और सी हैं वो क्या होती हैं, वाटर सोल्यूबल होती हैं, और विटामिन ए, विटामिन डी और विटामिन ई ये क्या होती हैं, फैट सोल्यूबल होती हैं। हम बात करेंगे ओनली विटामिन बी के बारे में। देखिए, विटामिन बी की अलग अलग सब टाइप्स होती हैं। जो विटामिन बी है उसकी अलग अलग सब टाइप्स होती है, जैसे vitamin B one, vitamin B two, vitamin B three, इसी तरह अलग अलग सब टाइप्स होती हैं। तो इन्हीं सभी सब टाइप्स को कंबाइंड करके क्या बनता है, बी कॉम्प्लेक्स बनता है। देखिए, न्यूरोबियन फोर्ट टैबलेट का यूज किया जाता है जो न्यूरॉन्स की हेल्थ को ठीक करने के लिए, जो न्यूरॉन्स हैं उनकी हेल्थ को ठीक करने के लिए, यानी कि नसों के अंदर दर्द होने पर उनको इसको यूज किया जाता है। अब देखिए, इस टैबलेट के ऊपर जो न्यूरोबियन फोर्ट लिखा हुआ है, देखिए यहाँ पर जो न्यूरोबियन फोर्ट लिखा हुआ है इसमें न्यूरो को हाईलाइट किया हुआ है। जो न्यूरो है उसको क्या किया हुआ है, हाईलाइट किया हुआ है, क्योंकि ये न्यूरो वर्ड है, ये किससे रिलेट करता है, न्यूरॉन से। अब देखिए, ये जो मोटे अक्षर में जो एन लिखा हुआ है, यहाँ पर देखिए जो मोटे अक्षर में एन लिखा हुआ है, इसके अंदर जो डॉट्स दिखाई दे रहे हैं, इसके अंदर जो छोटे-छोटे डॉट्स हैं और ये आपस में कनेक्ट हो रहे हैं, क्योंकि जो न्यूरॉन्स हैं, जो न्यूरॉन्स हैं उनकी स्ट्रक्चर भी इसी तरीके से होती है, यानी वो भी आपस में इसी तरह कनेक्ट होती है। अब हम बात करेंगे न्यूरोबियन फोर्ट के अंदर क्या-क्या आता है, यानी कि क्या-क्या कंपोजिशन आते हैं और किस कंपोजिशन का किस विटामिन से संबंध होता है और कितना एमजी किस कंपोजिशन में होता है। तो सबसे पहले आता है थाइमिन। जो थाइमिन है यानी कि विटामिन बी वन, जो थाइमिन है वो किससे रिलेट करता है, विटामिन बी वन से, जो कितने एमजी का होता है, टेन एमजी का होता है। उसके बाद में नेक्स्ट है रिबोफ्लेविन। रिबोफ्लेविन यानी विटामिन बी टू जो होता है टेन एमजी का। कितने एमजी का होता है, टेन एमजी का। उसके बाद में नेक्स्ट आता है पायरिडोक्सिन यानी कि विटामिन बी सिक्स, जो कितने एमजी का आता है, थ्री एमजी का। कितने एमजी का, थ्री एमजी का। इसके बाद में नेक्स्ट है साइनोकोबाल्मिन यानी कि विटामिन साइन साइनोकोबाल्मिन यानी कि विटामिन बी बारह, जो होता है पंद्रह एम सी जी का। कितने एम सी जी का होता है, पंद्रह एम सी जी का। तो अब देखिए एम जी और एम सी जी, जो एम जी है और एम सी जी है, ये क्या होता है? एमजी का मतलब होता है मिलीग्राम, जो एमजी है उसका मतलब होता है मिलीग्राम, और जो एम एमसीजी है उसका मतलब होता है माइक्रोग्राम। एमजी और एमसीजी में डिफरेंस क्या है? देखिए जो एमजी है और एमसीजी है उसमें क्या डिफरेंस है। जो एमजी होता है वो होता है 10 की पावर 3 ग्राम, कितना? 10 की पावर 3 ग्राम, और जो एमसीजी है वो होता है 10 की पावर 6 ग्राम। अब आता है निकोटिनामाइड यानी विटामिन विटामिन बी थ्री, कितना? विटामिन बी थ्री होता है, जिसमें आता है 45 एम जी, कितना आता है? 45 एम जी। इसके बाद में नेक्स्ट है कैल्शियम यानी विटामिन बी फाइव, जिसमें आता है 50 एम जी, कितना होता है? 50 एम जी। इसके बाद में हम बात करेंगे कि अगर विटामिन b complex की कमी हो जाए तो क्या-क्या बीमारी हो सकती है। तो देखिए सबसे पहले है नर्व सिस्टम डैमेज, यानी कि नर्व सिस्टम डैमेज हो सकता है, एनीमिया हो सकता है यानी कि खून की कमी हो सकती है, लो रेड ब्लड सेल्स यानी कि रेड ब्लड जो सेल्स हैं वो क्या हो सकती हैं, लो हो सकती हैं, वीकनेस आ सकती है, डिप्रेशन हो सकता है और हेयर लॉस हो सकता है। अगर एनीमिया होगा तो हेयर लॉस होगा और वीकनेस होगी और आपको डिप्रेशन भी हो सकती है। इसके बाद में नेक्स्ट है पुअर इम्यूनिटी, जो इम्यूनिटी है वो भी आपकी पुअर हो जाएगी यानी कमज़ोर हो जाएगी। Heart, kidney and liver disease, जो हार्ट है, किडनी है और लीवर है, उन तीनों में भी आपको कोई ना कोई डिजीज हो सकती है। डेमेंटिया यानी कि आपकी यादाश्त भी कमज़ोर हो सकती है। डेमेंटिया का मतलब होता है यादाश्त का कमज़ोर होना। अब आता है इसका यूज कब किया जाता है, कहाँ कहाँ पर इसका यूज किया जाता है। जो रेड ब्लड सेल्स हैं उसके प्रोडक्शन को इंक्रीज करती है। क्या करती हैं? जो रेड ब्लड जो Rbc है उसके प्रोडक्शन को क्या करती है, इंक्रीज कर देती है। आयरन के एब्सॉर्प्शन में मदद करती है, जो आयरन है उसके एब्सॉर्प्शन में मदद करती है। आयरन और जो आयरन है और विटामिन बी बारह है, दोनों Rbc बनाने में मदद करती है। क्या करती है? Rbc बनाने में मदद करती है, यानी कि आयरन और विटामिन बी बारह दोनों खून बनाने का काम करती हैं। यानी कि आयरन का एब्सॉर्प्शन इंक्रीज हो गया तो Rbc का भी इंक्रीज हो जाएगा, Rbc भी क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। अगर खून की पूर्ति हो जाएगी तो हेयर लॉस वाली समस्या भी सही हो जाएगी और साथ ही वीकनेस भी दूर हो जाएगी। इसके बाद में नेक्स्ट है इम्यून सिस्टम, इम्यून सिस्टम क्या हो जाएगा, मजबूत हो जाएगा। जो Neurobion forte tablet है अगर आप इसको यूज़ करते हो तो इम्यून सिस्टम मजबूत हो जाता है। मेटाबॉलिज्म मजबूत होगा, जो नर्व सिस्टम है उसको भी ये अच्छा करती है, और जो बोन है, जॉइंट्स हैं और कार्टिलेज है उनको क्या करती है, सुधारती भी है और मजबूत भी करती है। इसके बाद में नेक्स्ट है लीवर, किडनी, हार्ट। इनके जो लीवर किडनी की हेल्थ को क्या करती है, प्रमोट करती हैं और हेयर एंड स्किन को हेल्थी रखती हैं। जो माउथ अल्सर है उनमें भी इन, इनका काफ़ी मददगार होता है। इसके बाद में नेक्स्ट है न्यूरोपैथिक पेन। जो न्यूरोपैथिक पेन है उसको भी ठीक करते हैं। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि आगे आने वाला हर एक वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। और साथ ही कमेंट करके बताएं कि वीडियो कैसा लगा। Thank you so much my all friends.